Indian Railway Trade Union के इलेक्शन चल रहे हैं और Gulbarga में CRMS यानी सेंट्रल रेलवे मजदूर संघ की टीम जोरों शोर से अपना प्रचार कर रही है। इस इलेक्शन में कुल सात रजिस्टर्ड यूनियन इलेक्शन लड़ रही हैं और सभी रेलवे मजदूर वोट कर किसी एक यूनियन को जिताने का काम करते हैं। पूरे भारत में सत्रह जोन बनाए गए हैं, जिसमें आने वाले चार और पाँच दिसंबर को वोटिंग की जाएंगी। Indian Railway Trade Union election में दो यूनियन के बीच कड़ी टक्कर है, जिसमें से एक सेंट्रल रेलवे मजदूर यूनियन है। CRMS का Gulbarga में प्रोग्राम हुआ, जिसमें चेयरमैन डॉक्टर प्रवीण बाजपेयी और शोलापुर रेलवे डिवीजन के सेक्रेटरी बागेवाड़ी यहां विजिट किए थे और Gulbarga में मौजूद CRMS के सभी टीम मेंबर्स के अलावा यहां रेलवे मजदूरों का हुजूम देखा गया है। इस इलेक्शन में CRMS अपने मैनिफेस्टो के जरिए कई बड़े वादे कर रही है, जिसमें खासकर एनएसपी और यूपीएस स्कीम को हटाकर ओपीएस यानी ओल्ड पेंशन स्कीम को लागू करने का वादा किया गया है। और इसके अलावा रेलवे डिपार्टमेंट में खाली पड़ी नौकरियों को भरना और मजदूरों के काम करने के टाइमिंग के अलावा दीगर कई बड़े वादे किए गए हैं। Gulbarga में इस प्रोग्राम की डिटेल जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें।
अपना जो इलेक्शन है, सीक्रेट बैलेट इलेक्शन है, आपको अपना एक संगठन चुन के देना है, उसके लिए इलेक्शन लगाया जाता है। हर पाँच साल में होना चाहिए, दस साल से हुआ नहीं था। इसके लिए हमने बहुत प्रयास भी किया था कि भाई अपना इलेक्शन होके आपका सही जो मायना है हमको भी मिले थोड़ा सा कि भाई सही में हम काम कर रहे हैं कि नहीं। इसलिए अभी ये इलेक्शन में आपको दिखाना है कि हम CRMS क्या काम कर रही है, हमने आपके लिए काम किया है, ये आप वोट के थ्रू हमको दिखा सकते हो। मेरा इतना ही कहना है, मुंह जबानी तो हम सब जन एक दूसरे के लिए वाह वाह ही करते हैं। हम सामने आए, हम भी नमस्कार करते हैं, आप भी नमस्कार करते हैं, लेकिन बैलेट बॉक्स इतना बड़ा एक अपना अच्छा ये है कि जहां पे वोटिंग डाल के अपना सही वहां पे आप मत दे सकते हो, अपनी बात रख सकते हो।
लेकिन जब बैलेट पेपर पे जाते हैं पैनल पे, उस समय केवल एक ही एक हमारा CRMS को बटन दबा के हमारा बहुमतों से उस तरह से खिलाना चाहिए। यही हमारा एक नारा है। जब हमारे साहब हमारे झाड़ियाँ, जब हम झाड़ के नीचे बैठते तो हमारा पेड़ बड़ा होना चाहिए, छाव तो उससे नीचे बैठते हैं, उसलिए हम पानी देने वाले आप और हम लोग हैं। हमारे प्रेसिडेंट साहब उतने लंबे से आए, मुंबई से आए, यही बात बताने के लिए आए। कृपया करके मैं रिक्वेस्ट करता हूं सभी से, हमारे NFIR, हमारा CRMS कभी भी ऊंचा रहेगा, ऊंचा है, ऊंचा ही रहेगा। CRMS जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। CRMS जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। रेल
ओल्ड पेंशन चाहिए, चाहिए तो चाहिए। ये इस चीज को हर कर्मचारी जानता है, आगे हमारा फायदा होना। और ये बुढ़ापे की लाठी मानो आप एक तरीके से।
पूरा सेंट्रल रेलवे मजदूर संघ पूरी ट्रेन लेके गया था। वो ट्रेन सरकार ने नहीं दी थी। हमने कहा था हमारे लोग चंदा इकट्ठा करेंगे, पचास पचास रुपये चंदा इकट्ठा किया, कम पड़ा लगाया और हम अपनी पूरी ट्रेन लेकर यहाँ से दिल्ली तक गए थे।
रास्ते में जानबूझकर हमारी ट्रेन को रोका जा रहा था। जब बहुत रोका गया तो हम लोग पटरी में उतर आए। हमने कहा हमें पाथ दो, हम लेट हो रहे हैं, गाड़ियां रुकी, हमें पाथ मिला। ये बात था हमारा जज, मतलब जो हमारा जज्बा था पुरानी पेंशन योजना के प्रति। हमने लगातार अगेंस्ट में रहे और ये मतलब पेंशन कोई मेहरबानी नहीं है, अदर वर्ड कोई मेहरबानी नहीं है। ये जो कर्मचारी काम करता है ये उसके किए हुए पूर्व के कामों का फल है जो पेंशन में मिलता है, सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन। कोई भी कंट्रीब्यूटरी पेंशन, चाहे वो न्यू पेंशन योजना हो, स्कीम एनपीएस हो, या जो अभी अभी उन्होंने लागू नहीं हुई है, केवल पुछल्ला छोड़ा, बाद में बात करेंगे यूपीएस का। सरकार ने एक पिल्लू छोड़ा, पिल्लू यूपीएस का। कोई भी अंशदायी या कंट्रीब्यूटरी पेंशन सुप्रीम कोर्ट के इस निर्णय के डिसीजन के स्पिरिट के खिलाफ है। खिलाफ है कि नहीं? ओल्ड पेंशन योजना जो हमारे सामने बुढ़ापे की लाठी है वो मिलनी चाहिए। सवाल थोड़ा ये हुआ, हम इस लड़ाई को पुरानी पेंशन योजना के मांग के लिए हम आगे बढ़ रहे थे। बीच में एक ज्वाइंट फोरम मोर्चा बनाया गया जिसके कन्वेनर सामने वाले संगठन के थे, उसकी कोई बात नहीं थी। लेकिन जहां तक रेलवे कर्मचारियों के काम का स्वभाव है वो दूसरे कर्मचारियों के काम के स्वभाव से अलग अलग है कि नहीं? पूरे इंडियन रेलवेज में जो ट्रेड यूनियंस है उनके मान्यता के चुनाव होने जा रहे हैं, जिसका वोटिंग 4-5 दिसंबर और अन्य स्टाफ के लिए 6 दिसंबर 2024 को होने जा रही है। हर 6 साल बाद ये चुनाव होते हैं। इस बार चुनाव लेट हुए हैं। जो 2019 चुनाव थे वो अभी कोर्ट के आदेश से उन्होंने अभी चुनाव करवाए हैं। एनएफआई सेंट्रल मजदूर संघ, सेंट्रल मजदूर संघ जिसका का चुनाव चिन्ह वट वृक्ष, बनियान ट्री या बरगद का पेड़ भाग ले रहा है। हमारा एक गौरवशाली इतिहास रहा है। 1955, 1955 में सबसे पहले पेंशन डिमांड हमने किया था। 1950 पेंशन आई और नाइनटीन सेवेंटी टू में सी पेंशन रूल लागू हुआ, जिसे ओल्ड पेंशन के रूप में आप समझते हैं। 24 अगस्त 2024 को जो यूपीएस योजना को कैबिनेट ने अनाउंस किया था, हमने उसके खिलाफ में, क्योंकि वो कर्मचारियों के लिए अनुकूल नहीं थी, तत्काल हमने सेंट्रल मजदूर संघ की मुख्यालय कार्यकारिणी सभा को बुलाया 2 सितंबर को, और कार्यकारिणी ने यूपीएस को सिरे से खारिज कर दिया कि यूपीएस भी स्वीकार नहीं है, एनपीएस स्वीकार नहीं है, हमें सिर्फ अगर स्वीकार है तो ओल्ड पेंशन योजना स्वीकार है। और हमने उसके तहत 2 सितंबर 2024 को पूरे सेंट्रल रेलवे में धरने, मोर्चे, प्रदर्शन एक ही समय पर किए। 7 अक्टूबर 2024 से 30 अक्टूबर तक ओपीएस संकल्प यात्रा निकाली और यूपीएस का विरोध किया। हमारा सबसे पहला मुद्दा यही है कि जो रेलवे कर्मचारी हैं उनके कार्य का स्वभाव, complex of the duties, discipline में काम करना, वो ऑलमोस्ट फौज के समान है। एक समय था जब फौज रेलवे फौज का हिस्सा हुआ करती थी। आज भी टीआई कैंप लगते हैं। हमारे रेलवे कर्मचारी को जो काम दे दिया जाता है, चाहे लोको पायलट हो, ट्रैक मेंटेनर्स हो, टीआरडी का स्टाफ हो, इलेक्ट्रिकल स्टाफ हो, सारे वो एक अनुशासनबद्ध तरीके से वो काम करते चले जा रहे हैं। इसे फौज काम करती है। फौज भी कोई भी सीजन हो, चाहे गर्मी, सर्दी, बरसात, बहुत ज़्यादा गर्मी हो, बहुत ज़्यादा सर्दी, लेकिन हमारा रेलवे एम्प्लॉइज कभी काम नहीं छोड़ता, इसे फौज काम नहीं छोड़ती है। हमारे जैसे काम के दौरान जो हमारे रेलवे कर्मचारी रनओवर हो जाते हैं, मेरे शब्दों में शहीद हो जाते हैं, उनकी संख्या फौज में शहीद होने वालों से कम नहीं है, बल्कि ज़्यादा ही होगी। फौज की शहादत का सम्मान है, लेकिन जो सम्मान रेलवे कर्मचारियों को फौज के समान मिलना चाहिए था उतना नहीं मिल पा रहा है, जहाँ तक पेंशन का सवाल है। फौज में ओल्ड पेंशन योजना लागू है और फौज को एनपीएस से एग्जेम्प्ट रखा गया है। हमारी डिमांड है कि रेलवे कर्मचारियों को भी फौज के समान ओल्ड पेंशन योजना के अंतर्गत जो 1/1/2004 से भर्ती हुए रखा जाना चाहिए, क्योंकि अभी कोरोना में आपने देखा, कोरोना में सारा देश ठहर गया था, कहीं कुछ नहीं चल रहा था, तो केवल रेल चल रही थी। रेल कर्मचारी अपनी जान की परवाह न करके, अपने परिवार परवाह न करके रेल चला रहे थे। और वो यही कारण है कि देश के एक कोने दूसरे कोने में अनाज जा रहा था, दवाइयाँ जा रही थी। उस भय के वातावरण में रेलवे कर्मचारियों ने देश और राष्ट्र के लिए काम किया।
इन्हीं सब इन्हीं सब बातों पर जब फरवरी 2014 में हमारे रेल मंत्री श्री मल्लिकार्जुन खड़गे जी थे, उनसे बातचीत हुई, उन्होंने बातचीत को एक्सेप्ट किया। 29 मार्च 2014 को वित्त मंत्री पी चिदम्बरम चिट्ठी लिखा कि रेलवे कर्मचारियों को काम का नेचर मिलिट्री के समान है, इसे इन्हें जो है एनपीएस से मुक्त रखना चाहिए और ओपीएस के अंतर्गत लाना चाहिए। ओल्ड पेंशन योजना, ओल्ड पेंशन योजना इस इनके ला, लाना चाहिए। उन्होंने लिखा चिट्ठी। सरकार बदल गई उस टाइम पे, एनडीए सरकार आई। एनडीए सरकार में सुरेश प्रभु जी रेल मंत्री थे, उन्होंने भी चिट्ठी लिखी कि रेलवे कर्मचारियों को ओल्ड पेंशन योजना के अंतर्गत लाना चाहिए। अभी कैबिनेट सेक्रेटरी से बात हुई एनएफआई लेवल पर, बातचीत चल रही थी, उसका आउटकम कुछ आया नहीं है। अभी सरकार ने अनाउंस किया यूपीएस एक एक दो हज़ार पच्चीस, एक चार, सॉरी, एक चार दो हज़ार पच्चीस से लागू होने का, गजट में आया नहीं है। लेकिन ये यूपीएस हमें स्वीकार नहीं है। जो कार्पस हम देते हैं उस कार्पस हमें आप दे रहे हैं, वो कार्पस हमारा हक है, हमें पूरा मिलना चाहिए। ओल्ड पेंशन योजना स्कीम लागू होनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन था, डीएस नकारा के संदर्भ में उन्होंने कहा था कि पेंशन हमारा संवैधानिक अधिकार है, ये कोई इनाम नहीं है। कोई भी अंशदायी या कंट्रीब्यूटरी पेंशन योजना, चाहे वो न्यू पेंशन स्कीम हो, योजना हो, जिसे एक्चुअल नेशनल पेंशन स्कीम बोलते हैं, हम लोग न्यू पेंशन स्कीम बोलते हैं, जिसे नो, नो पेंशन स्कीम आप समझ लीजिए, वो है ही नहीं इस चीज़ को। या यूपीएस जो अभी उन्होंने अनाउंस की है, यूनिफाइड पेंशन स्कीम, ये कोई भी स्कीम सुप्रीम कोर्ट के दिए गए निर्णय के स्पिरिट को पूरा नहीं करती हैं, उनके डिसीजन के भावना पूरा नहीं करती हैं। तो एनएफआई सेंट्रल मजदूर संघ की मांग है कि रेलवे कर्मचारियों को पुरानी पेंशन योजना यानी ओल्ड पेंशन योजना के अंतर्गत लाया जाए। ये मेरी मेन डिमांड है। दूसरा डिमांड जो हमारे पॉइंट्समैन हैं, उनका भी करियर ग्रोथ बहुत ज़्यादा नहीं, दो ही गेट थे पहले, स्विचमैन केबिनमैन थे, अभी वो बंद हो गया है, तो उनको भी बयालीस सौ तक उनका करियर ग्रोथ बनाना जाना चाहिए और बयालीस सौ में प्रमोशन देना चाहिए। रिस्क अलाउंस हमने टेक मेंटेनेंस के लिए रिस्क अलाउंस दस हज़ार की मांग की है। काम के आठ घंटे की मांग के आठ घंटे होना चाहिए, जिसमें लंच भी उनका शामिल होना चाहिए, तो अच्छा डिवाइस देना चाहिए उनको।
और उनको टेक मेंटेनेंस में सारे आर आर बी जो भर्ती है वो टेक मेंटेनेंस में आना चाहिए। फिर उसके बाद दूसरे डिपार्टमेंट भेजना चाहिए नियमित रूप से। एल डी सी ओपन ऑल होना चाहिए, जी डी सी नियमित रूप से होना चाहिए। यह कई बातें जो हमने लेकर इसमें आए हैं। हमने टी आर डी स्टाफ के लिए, पॉइंट्समैन के लिए, एस एन टी के लिए, पी वी के सभी कर्मचारियों के लिए, सी एन डब्ल्यू के लिए, वर्कशॉप के लिए इत्यादि जो इसमें जहाँ पर भी रिस्क है ज़िंदगी का, उन सब के लिए रिस्क अलाउंस मांगा है हमने। हम अपने काम को ला रहे हैं कि हमने उन्नीस सौ छप्पन से लगातार काम किया है। हम महंगाई भत्ता हम लाए, पहले महंगाई भत्ता नहीं था। एक जनवरी और एक जुलाई को महंगाई भत्ता मिलता है, जो प्राइस इंडेक्स आधार डिसाइड होता है, बाजार के हिसाब डिसाइड होता है। हमने टेक मेंटेनर्स को यूनिफॉर्म दिलवाया, हमने उनका नाम जो है गैंग मैन से बदलवा कर टेक मेंटेनर्स आर्टिजन कराया। हमने उनके लिए टेन परसेंट अंतर फोर्टी परसेंट रिलीफ, दो परसेंट रिलीफ कराया उनके पास। हमने मतलब कई काम उनके जो हैं हमने कराया। अच्छे डिवाइस की मांग की हमने, हमने एसी पास दिलवाया। मियाँ बाई ट्रिब्यूनल के माध्यम से हमने काम के आठ घंटे करवाए, रोस्टर ड्यूटी करवाई, ओवर टाइम करवाया। टेकमैन जो पहले अभी टेक मेंटेनेंस है उसको अनस्किल्ड का दर्जा उसमें सिस्टम दिलवाया। अभी हमने दो हज़ार चौदह से स्किल्ड का दर्जा दिलवाया, टेक मेंटेनेंस बनवाया, नाइट ड्यूटी हमने दिलवाई, ओवर टाइम दिलवाया। अभी रिस्क अलाउंस हमारी वजह से मिला, डेस्क अलाउंस मिल रहे हैं। पहले यूनिफॉर्म नहीं थी, जहाँ पे यूनिफॉर्म दिलवाई। मतलब बहुत से ऐसे काम है जो हमने दिलवाए। तो उन कामों का आधार बनाकर, और ये लक्ष्य हमारा जो आप भी ले सकते हैं, जो हमारा मैनिफेस्टो आप बोल सकते हैं, इन तमाम चीज़ों को लेकर हम चुनाव मैदान में उतरे हैं। और वोट हमसे यही कह रहे हैं कि हमें वोट दिलवाइए।